आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आपके important टॉपिक के बारे में, जो important टॉपिक है आपके information technology and network basic के, यानी हम बात करेंगे आपके M1 और R5 के important टॉपिक की, जो कि आपके एग्जामिनेशन में काफी इंपॉर्टेंस रखते हैं। Hi friends, this is Ashwani Kumar Avasthi, you watching my YouTube channel Ashvani Avasthi. जैसे कि आप जानते हैं कि वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को शेयर बटन के माध्यम से व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर कर दें, जिससे ज़्यादा लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और वो इसका बेनिफिट उठा पाए। तो बात करते हैं आपके टॉपिक्स में। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा मार्च एग्जामिनेशन पेपर के बारे में। तो जो मार्च एग्जामिनेशन का पेपर आया था IT का और वेब का, ये दोनों के दोनों पेपर ओवरऑल अगर देखा जाए तो आर फोर पर बेस्ड थे। इन पेपरों के आधार पर अगर देखा जाए तो इस बार जो पेपर आने वाला है वो पूरे तरीके से आर फाइव पर बेस्ड होकर आएगा, यानी आर फोर से रिलेटेड क्वेश्चंस वहां पर पुटअप कम किए जाएंगे। एक चीज मैं आपको और क्लैरिफाई कर दूं कि पेपर में बहुत सारी वर्डिंग जो है वो एमएस ऑफिस से उठाई जा रही है, तो ये चीज ध्यान रखिएगा। आपको जो टॉपिक देखने हैं वो एमएस वर्ड के हिसाब से भी देख लेना है, यानी MS Excel, MS PowerPoint, इन सारी चीजों को भी आपको इन्वॉल्व रखना है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपके पहले टॉपिक के बारे में, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, इसमें आपके 10 मार्क्स को इन्वॉल्व किया जाएगा, मार्क्स 10 होंगे। और इसमें जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो है हार्डवेयर का, जिसमें आपको input device, output device, computer memory and storage को अच्छे तरीके से तैयार करके जाना है। सेकंड टॉपिक इसके अंदर इन्वॉल्व होगा आपका सॉफ्टवेयर, जिसमें application software, system software, utility software, open source software and proprietary software, mobile apps वगैरह को भी इन्वॉल्व किया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक इसके लिए इंपॉर्टेंट है वो है फाइल्स एंड फोल्डर मैनेजमेंट, यानी आपके सिस्टम में फाइल्स और फोल्डर मैनेजमेंट किस प्रकार से किया जाता है और उसको मेंटेन करने का जो तरीका है वो क्या है, उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके साथ साथ टाइप्स ऑफ फाइल एक्सटेंशन, जैसे कि आपको पता है टेक्स्ट फाइल फॉर्मेट्स अलग होते हैं, ऑडियो फाइल फॉर्मेट्स अलग होते हैं, वीडियो फाइल फॉर्मेट्स अलग होते हैं, इसके अलावा आपका जो इमेज फाइल फॉर्मेट्स होते हैं वो अलग होते हैं। तो इन सब के बारे में भी आपको फाइल फॉर्मेट्स के बारे में जानना है कि कौन कौन से फाइल एक्सटेंशन किसके लिए यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक इसके अंदर इन्वॉल्व किया जाता है वो आता है वर्ड प्रोसेसिंग, जिसमें 20 मार्क्स का कंटेंट आएगा। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनमें आता है सेव और सेव एज क्लोजिंग डॉक्यूमेंट, ठीक है, using the help command, help command का यूज कैसे होता है, पेज सेटअप में क्या क्या होता है, वाटरमार्क क्या होता है, प्रिंट प्रीव्यू क्या होता है, प्रिंटिंग ऑफ डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट को कैसे प्रिंट किया जाता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है auto correct spelling and grammar, यानी ऑटो करेक्ट ऑप्शन क्या है, स्पेलिंग एंड ग्रामर ऑप्शन क्या है। इसके साथ साथ इसमें इन्वॉल्व किया जाएगा find and replace command, find का यूज किस लिए होता है, रिप्लेस का यूज किस लिए होता है, इसके साथ साथ इसकी शॉर्टकट कीज को भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आता है इसके बाद पैराग्राफ इंडेंटेशन क्या है, बुलेट्स एंड नंबरिंग क्या होती है, इसके साथ साथ चेंज केस क्या होता है, हेडर फुटर किस लिए अप्लाई किया जाता है, ये सारी चीजें भी इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के रूप में आती हैं। नेक्स्ट इसके अंदर आता है आपका मेल मर्ज, जो काफी इंपॉर्टेंट होता है और हर बार इसके क्वेश्चन पुटअप होते हैं। आर फाइव के पिछले पेपर में जनवरी दो हजार इक्कीस में भी अप्लाई हुआ था। ट्रैक चेंज और मैक्रोज को भी एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक इसके अंदर जो आता है स्प्रेडशीट आता है, जिसका मार्क्स ट्वेंटी रखे गए हैं और इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक मुझे लगते हैं वो है elements of the spreadsheet, like cell क्या होता है, वर्कशीट क्या होती है, वर्कबुक क्या होती है, ठीक है, इसके अलावा सेल रेंज क्या होती है, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका इसके अंदर पेज सेटअप और printing of sheet. Page setup कैसे किया जाता है और प्रिंट कैसे की जाती है एक शीट, यानी प्रिंट एरिया क्या होता है, इसमें यह सारी चीजें इन्वॉल्व होनी चाहिए। नेक्स्ट इसके बाद आता है आपका मॉडिफिकेशन एडिटिंग ऑफ कंटेंट, यानी अगर आप एक सेल में मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो उसका क्या मेथड होता है, वो सारी चीजें के बारे में आपको पता होनी चाहिए। इसकी शॉर्ट की एफ टू होती है, जैसे कि आप जानते हैं। नेक्स्ट आता है इसके बाद फॉर्मेटिंग सेल। सेल में जो फॉर्मेटिंग की जाती है उसकी शॉर्ट की क्या होती है और उसमें कौन कौन से ऑप्शन इन्वॉल्व किए जाते हैं, वो सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है cut, copy, paste and paste special, जिनकी शॉर्ट की के बारे में विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा, पिछले पेपरों में भी आपका शॉर्टकट की से रिलेटेड क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं। नेक्स्ट आता है इसके बाद changing cell height and width and autofill feature. तो आपकी हाइट और विड्थ को कैसे चेंज किया जाता है एक सेल की या फिर रो की हाइट को या कॉलम की विड्थ को कैसे बदला जाता है और ऑटोफिल फीचर क्या है। नेक्स्ट आता है इसके बाद शॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग, यानी आप शॉर्ट एंड फिल्टर किसके तरीके से यूज करते हैं, फ्रीज पेन क्या होता है, फॉर्मुलाज एंड फंक्शन कैसे लगाए जाते हैं, चार्ट कितने टाइप के होते हैं, डेटा वैलिडेशन का क्या यूज होता है आपके स्प्रेडशीट में। इसके बाद अगर हम बात करते हैं प्रेजेंटेशन की, तो ये ट्वेंटी मार्क्स का इन्वॉल्वेशन होता है, जिसमें आपके creating a presentation using template, template के माध्यम से आप कैसे प्रेजेंटेशन क्रिएट करते हैं, मास्टर स्लाइड क्या होती है इसके बारे में आपको बताना चाहिए, प्रेजेंटेशन ऑफ स्लाइड्स आपका डिटरमाइन करता है, choosing a set of the presentation, एक सेट ऑफ प्रेजेंटेशन को आप कैसे यूज करते हैं, स्लाइड शो को चलाने के कितने तरीके होते हैं मैं आपको बता दूं, दो तरीके होते हैं, एक फ्रॉम द बिगिनिंग और एक from the current slide, ठीक है। शॉर्ट की होती है F five and shift plus F five. Transition और स्लाइड टाइमिंग क्या होती है, ट्रांजिशन जो आपका स्लाइड ट्रांजिशन होता है जिसका क्वेश्चन पिछले पेपर में भी आया था। ऑटोमेटिंग एंड स्लाइड टाइम, जो ऑटोमेटिंग होते हैं एक स्लाइड शो उसको कैसे सेट किया जाता है उसके बारे में बात की जाएगी यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट और टॉपिक आता है providing animation to slide, slide में एनिमेशन कैसे लगाए जाते हैं उसके बारे में बात की जाएगी, यानी वो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और ये चार प्रकार के हो सकते हैं, पहला एंट्रेंस, दूसरा एम्फेसिस, तीसरा आता है आपका यहाँ पर थर्ड जो पॉइंट आता है वो आता है एग्जिट, और फोर्थ जो पॉइंट आता है वो आता है आपका इसमें आपका मोशन पाथ। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं इसके लिए। इसके बाद नेक्स्ट आता है एडिंग मूवीज एंड साउंड। आप एक प्रेजेंटेशन के अंदर साउंड और मूवी को कैसे ऐड कर सकते हैं, वीडियो फॉर्मेट को कैसे ऐड कर सकते हैं, उसके बारे में बात की गई। इसके साथ प्रिंटिंग स्लाइड एंड हैंडआउट्स, कि आप एक स्लाइड के हैंडआउट्स को और स्लाइड को कैसे प्रिंट करते हैं, उसका क्या तरीका है, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक इन्वॉल्व किया जाता है वो इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट, जिसमें ट्वेंटी मार्क्स का पैटर्न इसके अंतर्गत इंक्लूड किया जाएगा, जिसमें पहला टॉपिक आता है basic of the computer networks and network topologies. ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि नेटवर्क कितने प्रकार के होते हैं और नेटवर्क टोपोलॉजीज कितने प्रकार की होती है, इसको अच्छे तरीके से तैयार करके जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है इंटरनेट के concept and internet and W W W, जो इंटरनेट के कॉन्सेप्ट है उनके बारे में और डब्ल्यू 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 क्या है उसके बारे में बात करते हैं इसमें। इसके बाद application of the internet, website address and URL, application जो इंटरनेट के लिए यूज की जाती है वो, और वेबसाइट क्या होती है, उनके एड्रेस कैसे डिटरमाइन होते हैं और यूआरएल क्या चीज है उसके बारे में बात की जाती है। यूआरएल का फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है।
नेक्स्ट इसके बाद आता है introduction to IP address. IP address जो है वो उसके बारे में बात की जाती है। बेसिकली अगर बात की जाए एड्रेसिंग की बात यहाँ पर होती है, जिसमें फिजिकल एड्रेस और लॉजिकल एड्रेस की बात की जाती है। आईपी एड्रेस का साइज, इसके अलावा आईपी फोर, आईपीवी सिक्स का जो एड्रेस साइज होता है उसके बारे में, मैक एड्रेस का एड्रेस साइज क्या होता है, वो सारी चीजें जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट आता है आपका ISP and role of the ISP, यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर क्या है, उसका रोल क्या है और इंटरनेट प्रोटोकॉल को आप कैसे प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट आता है इसके बाद आपका मोड्स ऑफ कनेक्शन इंटरनेट, जो आपका कनेक्शन के मोड होते हैं, जैसे हॉटस्पॉट है, वाईफाई है, लैन है, केबल है, ब्रॉडबैंड है, यूएसबी थ्रेडिंग है, ये कैसे प्रयोग की जाती है इनके बारे में जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो टॉपिक इसके अंदर इन्वॉल्व किया जाता है वो आता है वेब ब्राउजर्स। तो वेब ब्राउजर में आपका फर्स्ट वेब ब्राउजर के बारे में जरूर ध्यान रखिएगा। इंटरनेट एक्सप्लोरर है, एज है, क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, ओपेरा है। इसके अलावा आपका जो फर्स्ट वेब ब्राउजर का नाम आ जाता है जिसको हम मोज़ेक बोलते हैं, वो भी आपका वेब ब्राउजर की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट इसके बाद आता है सर्च इंजन, जिसमें सर्च इंजन डेटा को सर्च किया जाता है, इंटरनेट टूल होता है आपका। और सर्च इंजन में फर्स्ट सर्च इंजन जो था वो आर्ची था, उसके बारे में भी ध्यान रखिएगा, इसका क्वेश्चन कई बार पुटअप किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसके बाद आपका web pages, printing of web pages, web pages क्या है, उसको कैसे प्रिंट किया जाता है, उसके बारे में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्ट्रक्चर ऑफ ईमेल, ईमेल का स्ट्रक्चर क्या है, यूज कैसे किया जाता है ईमेल का, उसके बारे में ओपन एक, एक मेल अकाउंट को कैसे ओपन किया जाता है, मेल बॉक्स क्या होता है, इनबॉक्स क्या होता है, इसके साथ साथ आउटबॉक्स क्या होता है, creating and sending a new email, कैसे आप एक मेल को बनाते हैं और सेंड करते हैं, कैसे आप एक ईमेल को रिप्लाई करते हैं और कैसे आप एक मेल को फॉरवर्ड करते हैं, ये सारी चीजें इसके अंदर पूछी जाती हैं। इसके साथ साथ अटैचमेंट क्या होता है ईमेल के साथ और उसमें कौन कौन से फाइल फॉर्मेट अटैच किए जाते हैं, इसके साथ अटैचमेंट की मैक्सिमम लिमिट क्या होती है, ईमेल को कैसे सर्च किया जाता है, ये सारे टॉपिक भी काफी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। लास्ट में ईमेल सिग्नेचर क्या है उस चीज के बारे में बात की जाती है। नेक्स्ट जो टॉपिक इन्वॉल्व किया जाता है वो आता है social networking, Facebook like Twitter है, लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम है, ये सब क्या है हमारे सोशल नेटवर्किंग साइट है। इसके बाद नेक्स्ट जो इसमें इन्वॉल्व किया जाता है वो आता है इंस्टेंट मैसेजिंग, लाइक व्हाट्सअप है, फेसबुक मैसेंजर है, टेलीग्राम है, ये सब इंस्टेंट मैसेजिंग में आते हैं आपके, इनके बारे में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आता है इंट्रोडक्शन टू ब्लॉग। ब्लॉग क्या होता है, उसको कैसे यूज किया जाता है, क्या उसकी कंडीशंस है, वो सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए ब्लॉग के बारे में। इसके बाद basic of e commerce, e commerce क्या है वो आप जानते होंगे, उसका प्रयोग किस लिए होता है, वो सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट आता है इसके अंदर overview of the e governance service like railway reservation, passport वगैरह, ये ई गवर्नेंस सर्विस में आती हैं जो कि गवर्नेंट सॉरी जी टू सी होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है इसके बाद आपका ई हॉस्पिटल यानी ओ आर एस, जिसको ऑनलाइन रिजर्वेशन रजिस्ट्रेशन सर्विस कहा जाता है, ठीक है। तो आप कैसे उसका प्रयोग करते हैं उस चीज के बारे में पता होना चाहिए। लास्ट आता है service on the mobile using Umang app. Umang का फुल फॉर्म होता है unified mobile application for new age governance, जिसका प्रयोग सेंट्रल, स्टेट और लोकल अथॉरिटी की जितनी सर्विसेज हैं वो आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाती हैं। सबसे बेनिफिशियल चीज ये है। इसके बाद आपका आता है डिजिटल लॉकर, डिजी लॉकर जिसको हम बोल सकते हैं। डिजिटल लॉकर जो आपका होता है ये सर्विस दी जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के माध्यम से, ये आप ये सर्विस भी आपके उमंग ऐप में इंक्लूड होती है। और इसकी लिमिटेशन जो बात करें तो एक जीबी तक डेटा आप अपलोड कर सकते हैं। एक फाइल की मैक्सिमम लिमिट हो सकती है आपके दस एमबी की।
इसके साथ साथ इसमें आप सिर्फ एक जेपीजी और उसके साथ साथ पीडीएफ फाइल फॉर्मेट ही अपलोड कर पाएंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है डिजिटल फाइनेंस टूल्स का, जिसमें काफी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मगर मार्क्स इसके टेन दिए गए हैं। पहला आता है डिजिटल फाइनेंस टूल्स के अंदर जो टॉपिक इन्वॉल्व किया जाता है वो आता है अंडरस्टैंडिंग ओटीपी। ओटीपी क्या होता है ये आपको पता ही होगा, इसके बारे में थ्योरी ले लीजिएगा क्योंकि शॉर्ट नोट्स टाइप के क्वेश्चन इसमें पुट अप किए जाते हैं। नेक्स्ट आ सकता है इसका क्यूआर कोड यानी क्विक रिस्पॉन्स कोड क्या होता है। नेक्स्ट टॉपिक जो आता है वो आता है यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है एईपीएस यानी आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है यूएसएसडी यानी अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, ये क्या होता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड यानी जिनको हम प्लास्टिक मनी बोल सकते हैं, ई वॉलेट क्या होते हैं, ये सारी चीजें आपको क्लियरफाई होनी चाहिए। पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल क्या होती है उसके बारे में भी आपको ज्ञान होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक जो इन्वॉल्व किया जाता है वो आता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर यानी एनएफटी क्या है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, इसकी क्या लिमिटेशन होती है, कितने अमाउंट से कितने अमाउंट तक होता है, ये सारी चीजें। इसके बाद real time gross settlement RTGS क्या है, इसको कितने अमाउंट से स्टार्ट किया जाता है, कितने अमाउंट तक जा सकता है, ये सारी चीजें। नेक्स्ट आता है इसके बाद इमीडिएट पेमेंट सर्विस यानी आईएमपीएस क्या होता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है introduction to internet of things यानी आईओटी डिवाइसेस क्या होती हैं, इनके बारे में आपको ज्ञान होना चाहिए क्योंकि आईओटी भी इसमें इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट आता है क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है। क्लाउड कंप्यूटिंग जो है बेसिकली अगर देखा जाए तो थ्योरी पैटर्न में बहुत अच्छा क्वेश्चन इसका बन सकता है, तो इसके चांसेस ज्यादा है, इसको इंपॉर्टेंट मान के चलिएगा। नेक्स्ट आता है वर्चुअल रियलिटी यानी वीआर क्या होता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वर्चुअल रियलिटी का क्वेश्चन लास्ट टॉपिक में आया था। नेक्स्ट आता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको भी अच्छे तरीके से तैयार करिएगा। नेक्स्ट टॉपिक जो आता है वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी आता है, जो कि बेसिकली अगर देखा जाए तो क्रिप्टो करेंसी के लिए यूज होता है। इसके बारे में अच्छे तरीके से तैयार जरूर करिएगा। दो टॉपिक हैं, एक ब्लॉकचेन और एक क्रिप्टो करेंसी, दोनों को अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट आता है रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन यानी आरपीए, ये भी एक अच्छा टॉपिक है। अगर देखा जाए तो ये आपके जो इंडस्ट्री फोर होता है उसके अंदर इसको इंक्लूड किया जाता है। एक तो आपका इंडस्ट्री फोर के अंदर आईओटी डिवाइसेस आती हैं, रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन आता है, ये सब इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका cyber security, need of cyber security और पीसी सिक्योरिंग स्मार्टफोन्स वगैरह कैसे सिक्योर किया जाता है उसके बारे में। मेरे ख्याल से इसका एक क्वेश्चन हर बार हर पेपर में आता है, तो इसको अच्छे तरीके से आप मेंटेन करके रखिएगा क्योंकि इसका क्वेश्चन आने के चांसेस ज्यादा बनते हैं। तो ये थे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि IT tools के लिए काफी इंपॉर्टेंस रखते हैं। सो इनको आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, इसके साथ शेयर बटन के माध्यम से व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर जरूर कर दें। एट लास्ट मैं कहना चाहूंगा, thanks for watching my video, thank you.